प्यारे साथियों नमस्कार, Lgr Study में आप सभी का स्वागत है। साथियों जैसा कि आप सभी जानते हैं, फिजिक्स के अंदर जो हम लोग अभी टॉपिक पढ़ाई कर रहे हैं उसका नाम है भौतिक मापन एवं जो है राशियाँ, भौतिक राशियाँ एवं भौतिक मापन के बारे में अभी हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं। और आज जो है ना आपका इस चैप्टर का दूसरा क्लास है। एक क्लास ऑलरेडी इस चैप्टर का हो चुका है, तो जितने प्यारे साथी अगर पीछे वाले क्लास को नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा, तब जाकर के यह क्लास आपको बहुत ही अच्छा तरीका से समझ में आएगा। शुरू करते हैं, चीज़ों को आगे बढ़ाते हैं, जहां तक हम लोग पढ़ चुके थे उससे आगे आज बात करते हैं। टॉपिक बाय टॉपिक चर्चा करेंगे तो चीज़ें ज़्यादा आपको समझ में आएगा। सबसे पहले हम टेम्परेचर के बारे में यहाँ पर बात करें तो याद रखेंगे तापमान का जो अंतर्राष्ट्रीय मात्रक है, जिसे हम एसआई मात्रक भी कहते हैं, ये क्या होता है? तो बताइएगा कि तापमान का एसआई मात्रक होता है केल्विन। क्या होता है? केल्विन होता है। तापमान का एसआई मात्रक केल्विन होता है, यह बात आप याद रखें। दूसरा, समय, त्वरण, वेग व दूरी में से कौन सी राशि जो है सापेक्ष नहीं है? यानी कि यहाँ पर एक, दो, तीन, चार चीजें दी गई है, चारों में से कौन एक जो, जो है वो अलग है, ठीक है। तो बताइएगा कि समय सापेक्ष राशि नहीं है क्योंकि समय किसी अन्य भौतिक राशि पर निर्भर नहीं करता। याद रखिए कि त्वरण, वेग और दूरी ये व्युत्पन्न राशियां हैं, डेराइव्ड क्वांटिटी हैं, लेकिन जो समय है वो मूल राशि है, ये किसी पर निर्भर नहीं करता और समय का ऐसा मात्रक होता है <clears throat> सेकेंड। तो चूंकि बाकी के तीन व्युत्पन्न राशि हैं और ये आपका मूल राशि है, इसीलिए समय जो है वो सापेक्ष नहीं है, इस तीनों के जैसा नहीं है, इस तीनों से बिल्कुल क्या है, अलग है। तो यह बातें आप याद रखें। अगला बात करते हैं साथियों कि मंदता। मंदता को इंग्लिश में हम लोग जो है रिटार्डेशन कहते हैं। जैसे आपने सुना होगा एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन का हिंदी होता है त्वरण, ठीक है। जब त्वरण पॉजिटिव हो तो जब एक्स स्पीड बढ़ रहा हो, ठीक है, टाइम टू टाइम बढ़ता ही जा रहा हो, बढ़ता ही जा रहा हो, तो वो त्वरण कहलाता है। लेकिन स्पीड टाइम टू टाइम घटता ही जा रहा हो, घटता ही जा रहा हो, तो ये माइनस त्वरण कहलाता है, यानी कि निगेटिव त्वरण भी आप इसे कह सकते हैं, या इसे आप मंदता कहेंगे, या इंग्लिश में इसे रिटार्डेशन कहते हैं, ठीक है। तो आपको पूछा जा रहा है कि मंदता का एसआई मात्रक क्या होता है, तो देखिए एसआई मात्रक में कोई फर्क नहीं पड़ता है, जो त्वरण का होगा वही होगा, ठीक है ना।
मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, ठीक है ना। यहाँ पर हमने लिख भी दिया है कि त्वरण के ऋणात्मक मान को ही मंदता कहते हैं, ठीक है। त्वरण के ऋणात्मक मान को ही क्या कहते हैं, मंदता कहते हैं। अब अगला है कि एक पास्कल का मान क्या होता है, तो पास्कल बल का ऐसा मात्रक है, तो न्यूटन मीटर प्रति second square, sorry newton metre, newton प्रति मीटर स्क्वायर, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर को ऐसे भी लिख सकते हैं, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर आप बोल सकते हैं। अगला है कि राशियां व उनके मात्रक, कुछ महत्वपूर्ण राशि हमने लिया है और उसके मात्रक को दिखाने का काम किया है। तो सबसे पहले याद रखेंगे वाट, तो वाट जो होता है वो जूल प्रति सेकंड को हम लोग वाट कहते हैं, जूल प्रति सेकंड को वाट कहते हैं, या इसे आप न्यूटन प्रति, न्यूटन मीटर प्रति सेकंड भी कह सकते हैं, न्यूटन मीटर प्रति सेकंड, ऐसे न्यूटन मीटर, यहाँ पर बीच से वो हटा दीजिए, न्यूटन मीटर प्रति सेकंड, न्यूटन मीटर प्रति सेकंड, न्यूटन मीटर आर प्रति सेकंड भी कह सकते हैं। किलो वाट जो है ना, जिसे हम के डब्ल्यू लू से सूचित करते हैं, तो किलो वाट का मतलब होता है एक हज़ार वाट। अभी जस्ट हम आगे आपको यह टॉपिक ही पढ़ाने वाले हैं कि किलो का मतलब होता है एक हज़ार, किलो का मतलब क्या होता है, एक हज़ार होता है, ठीक है। इसके बाद किलो वाट घंटा, के डब्ल्यू एच जो है तीन दशमलव छः गुने दस का पावर छः जूल होता है। कोई पूछ ले कि एक के डब्ल्यू एच बराबर कितना जूल होता है, एक के डब्ल्यू एच बराबर कितना जूल होता है, तो तीन दशमलव छः गुने दस का पावर छः जूल, ठीक है ना। अगला है कि हॉर्स पावर, आपने एच पी का नाम सुना होगा, तो एक एच पी बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है। पिछले क्लास में भी हम आपको बताए थे, एक एच पी बराबर सात सौ छियालीस वाट, ये दोनों शक्ति का ही मात्रक है। लेकिन एच पी जो है जनरली हम लोग मशीनरी में यूज करते हैं, इंजन के पावर को बताने के लिए कि ये पाँच इंजन का, ये पाँच एच पी का इंजन है या दस एच पी का इंजन है, उस क्षेत्र में, ठीक है। आगे आगे है आपका तरंग दैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ। वेवलेंथ का ऐसा मात्रक आप याद रखेंगे कि मीटर होता है। और देखिए लेंथ, लेंथ मतलब क्या, लंबाई, और लंबाई का तो मीटर होगा ही होगा, तो वेवलेंथ हो या किसी भी चीज़ का लेंथ हो, ठीक है ना, तो वेवलेंथ का ऐसा मात्रक क्या होगा, मीटर होगा, क्योंकि लंबाई लेंथ, लेंथ का ऐसा मात्रक मीटर ही होता है। विद्युत ऊर्जा व्यय, जो आप अपने घरों में जो बिजली खर्च करते हैं उसका ऐसा मात्रक, तो विद्युत ऊर्जा व्यय की जो वाणिज्यिक इकाई है वो क्या होती है, यानी कि विद्युत ऊर्जा का आपको कॉमर्शियल, ठीक है ना, या व्यापारिक मात्रक पूछा जा रहा है, तो विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक किलोवाट घंटा होता है, के डब्ल्यू एच किलोवाट घंटा। तरंग वेग, ठीक है ना, या वेव वेलोसिटी बोलते हैं, इसका ऐसा यूनिट आप बताएंगे कि मीटर प्रति सेकंड होता है। वेग जो भी है तो वो मीटर प्रति सेकंड ही होगा, जिसका भी वेग हो, तरंग का हो या फिर किसी भी चीज़ का वेग हो तो वो मीटर प्रति सेकंड ही होगा, ठीक है। अगला है कि ध्वनि प्रदूषण या ध्वनि प्रबलता का मापन किसमें किया जाता है, तो याद रखेंगे डेसीबल में, ठीक है ना। डीबी आपने सुना होगा तो डेसीबल, ठीक है ना। तो ध्वनि प्रदूषण किससे मापा जाता है, तो डेसीबल से मापा जाता है, यह आप याद रखेंगे। निर्वात में प्रकाश की गति याद रखेंगे तीन गुने दस का पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, ठीक है ना, तीन गुने दस का पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, या आप मील में निकालना चाहते हैं तो अट्ठारह तिरसठ दस मील प्रति सेकंड आप बोल सकते हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे और अगला चीज़ हम लोग समझेंगे। यहाँ पर हमने कुछ महत्वपूर्ण राशि लिया है और उसका हमने मात्रक लेने का काम किया है। तो उच्च वेग जो हाई स्पीड का जब बात हो, जैसे कि फाइटर जेट सब जो चलती है तो उसका मैक में होता है, ठीक है। हाई स्पीड का मात्रक क्या होता है, मैक। जो भी फाइटर जेट है उसका स्पीड आप याद रखिएगा, हम लोग ये मीटर प्रति सेकंड में नहीं या किलोमीटर प्रति घंटा में नहीं निकालते हैं, मैक में निकालते हैं, एक मैक दो मैक ऐसे। <clears throat> तरंग दैर्ध्य का जो एसआई मात्रक है वो एंगस्ट्रम होता है। क्या होता है? तरंग दैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ का ऐसा मात्रक क्या होता है, एंगस्ट्रम होता है, जिसको ऐसे सूचित किया जाता है ए के ऊपर जीरो से, और एक एंगस्ट्रम बराबर होता है दस का पावर माइनस दस मीटर। एक एंगस्ट्रम बराबर कितना होता है, दस का पावर माइनस दस मीटर, ठीक है। <clears throat> तरंग दैर्ध्य के बारे में यह आप याद रखेंगे। दाब का एसआई मात्रक आप ऑलरेडी पढ़ाई करके आए हुए हैं, पास्कल होता है। ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल होता है, कार्य का भी जूल होता है और ऊष्मा का भी जूल होता है, ये तीनों का जूल आप याद रखेंगे। त्वरण, त्वरण का मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, बल का न्यूटन होता है, ठीक है। और कृत कार्य, कार्य जो भी आप काम करते हैं उसका ऐसा मात्रक क्या होगा, जूल ही होगा। और आवेग का ऐसा मात्रक न्यूटन प्रति सेकंड होगा, न्यूटन प्रति सेकंड होगा, यह बात आप याद रखें। अब साथियों हम कुछ महत्वपूर्ण चीज़ आपसे बात करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं, जरा ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। यहाँ पर बात करेंगे कि peta, tera, giga, mega, kilo, hecto, day, deca, deci, centi, milli, micro, nano, pico, ये क्या होता है, ये क्या होता है? तो ये एसआई प्रीफिक्सेज है, है ना, डेसिमल मल्टीप्लिकेशन के लिए। एसआई प्रीफिक्स, प्रीफिक्स क्या है, एक होता है सफिक्स, ठीक है ना, एक होता है प्रीफिक्स।
तो प्री मतलब पहले, जो भी एसआई मात्रक के पहले जो हम लगाते हैं, जैसे कि आप कहते हैं एक किलोमीटर, एक किलोमीटर। तो देखिए एक किलोमीटर का मतलब क्या है, एक मीटर का मतलब एक मीटर है, एक किलोमीटर का मतलब है एक हज़ार मीटर, एक हज़ार मीटर, क्योंकि किलो का वैल्यू होता है एक हज़ार। कहाँ सर देख लिया आपने, तो सर यहाँ देखिए के मतलब किलो, और किलो का वैल्यू दस का पावर तीन, जिसका मतलब होता है एक हज़ार, इसका मतलब क्या होता है एक हज़ार। तो अगर आपको कोई पूछेगा कि बताइए एक किलोमीटर बराबर क्या होता है, तो सर मीटर तो मीटर है, कितना मीटर होता है एक किलोमीटर बराबर कितना मीटर, तो बोलेंगे सर एक किलो है ना, किलो का मान होता है एक हज़ार, किलो का मान कितना होता है एक हज़ार, यानी यहाँ पर एक किलो लगा है तो एक हज़ार मीटर हो जाएगा, एक किलो लगा है तो क्या हो जाएगा एक हज़ार मीटर हो जाएगा। इसका वैल्यू आपको याद रखना होगा, याद रखिएगा। ये सूचित करते हैं पेटा को पी से, टेरा को टी से, गीगा को जी से, मेगा को एम से, किलो को के से, हेक्टो को एच से, डे, डेका को डी ए से और डेसी को डी से, इसके बाद सेंटी को आ, सी से और मिली को एम से, माइक्रो को म्यू से और नैनो को एन से और पिको को पी से। बातें यहाँ पर याद रखिएगा, जैसे आप लोग जो है सेंटी को सी से किया कि नहीं, लेकिन जब लिखते हैं सेंटीमीटर तो ऐसे लिखते हैं सी एम, सेंटीमीटर मतलब सी एम। तो एक सेंटीमीटर बराबर कितना मीटर, अगर आपसे कोई पूछ लेगा कि एक सेंटीमीटर बराबर कितना मीटर, तो सर सेंटी का अर्थ होता है दस के पावर में माइनस दो, दस के पावर में माइनस दो, जिसका मतलब है कि आप एक को जो है भाग दे रहे हैं दस के पावर दो से, ठीक है ना, एक को भाग दे रहे हैं दस के पावर दो से, यानी कि एक बट्टा इतना मीटर, तो एक सी एम बराबर एक बट्टा एक सौ मीटर होता है, यानी कि इसी को आप बोल सकते हैं एक सी एम बराबर जीरो दशमलव जीरो वन मीटर, जीरो दशमलव जीरो वन मीटर। देखिए यहाँ पर याद रखने की कोशिश करिए कि जैसे सेंटी के साथ आपने मीटर लगाया तो बन गया सेंटीमीटर। आप सेंटी के साथ जो है ना लीटर भी लगा सकते हैं, या आप कोई दूसरा यूनिट भी क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं। सेंटी के साथ आप ग्राम भी लगा सकते हैं, सेंटीग्राम, सीजी मतलब सेंटीग्राम। तो ये है प्रीफिक्स जो किसी के पहले लगने का काम करता है। अब याद रखिएगा कि पेटा का मतलब होता है दस का पावर पंद्रह। पेटा का मतलब क्या होता है, पेटा का जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, दस का पावर पंद्रह होता है। दस का पावर पंद्रह का मतलब है कि एक पर पंद्रह जीरो होंगे, एक पर कितने जीरो होंगे, पंद्रह। तेरह का होता है दस का पावर बारह, इसका मतलब दस पर एक पर बारह जीरो होंगे। गीगा का मतलब होता है दस का पावर नौ, जिसका मतलब है कि एक पर नौ जीरो होगा। मेगा का मतलब होता है दस का पावर छः, जिसका मतलब है कि एक पर छः जीरो होगा, ठीक है।
किलो का मतलब होता है दस का पावर तीन, जिसका वैल्यू होता है एक हज़ार। हेक्टो का मतलब होता है दस का पावर दो, जिसका वैल्यू होता है एक सौ। डेका का मतलब होता है दस, दस मतलब दस का पावर एक, दस का पावर एक मतलब दस, ठीक है। और इसके बाद याद रखिएगा कि डेसी, डेसी का मतलब होता है आपका दस का पावर माइनस एक, डेसी का मतलब होता है दस का पावर माइनस एक। दस का पावर माइनस एक का मतलब है कि दस को एक को भाग देंगे दस से, दस का पावर माइनस एक का मतलब है एक बट्टा दस का पावर एक, क्योंकि माइनस हटाएंगे तो नीचे आ जाएगा वैल्यू। अब एक को दस से भाग देंगे तो जीरो दशमलव एक ही तो होगा, इसीलिए सेंटी का मान याद रखेंगे दस का पावर माइनस दो, मिली का मान याद रखेंगे दस का पावर माइनस तीन, माइक्रो का दस का पावर माइनस छः, नैनो का दस का पावर माइनस नौ और पीको का दस का पावर बारह, पीको का दस का पावर बारह। अगर आप देखिए पूरा याद रखते हैं तो, तो अच्छी बात है, अगर पूरा न याद रहे तो कम से कम आप जितना को हमने काला वाले फ्रेम में घेर दिया है, काला वाले फ्रेम में हमने जितना को घेरा है उतना जरूर याद रखिए, उतना जरूर याद रखिए, क्योंकि इतना तो आपको कम से कम याद रखना ही है जो कभी भी ज़रूरत पड़ सकता है। अब आप इसको कैसे याद करेंगे, याद रखिए, milli centi deci deca hecto kilo. कैसे एक फकरा बना लीजिए, एक लिवाज लवा लफ्ज बना लीजिए, milli centi deci deca hecto kilo, milli centi deci deca hecto kilo, ठीक है ना। तो नीचे से पढ़ जाना है, milli centi deci deca hecto kilo. और अब देखिए मिली के साथ क्या है, मिली के साथ आप मीटर लगा दीजिएगा तो ये हो जाएगा मिलीमीटर, या मिली के साथ, ठीक है, आप ग्राम लगा दीजिएगा तो हो जाएगा मिलीग्राम। अगर मिली के साथ आप लीटर लगा दीजिएगा तो हो जाएगा मिली लीटर, जो एमएल आपने कई जगह पर सुना होगा, मिली लीटर हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारा चीज होता है। आप इस सभी के साथ कभी मीटर लगा सकते हैं, कभी ग्राम लगा सकते हैं, कभी लीटर लगा सकते हैं, जो भी आपको इच्छा है ना वो लगा सकते हैं। तो आप याद रखिएगा कि मिली का मतलब होता है दस का पावर माइनस तीन, सेंटी का दस का पावर माइनस दो, डेसी का दस का पावर माइनस एक। यहाँ से आप जैसे जैसे जाएंगे तो पावर एक क्या होता जाएगा, घटता जाएगा, बढ़ता जाएगा। यहाँ से पावर बढ़ रहा है, पावर बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, सर यहाँ पर तो घट रहा है, अरे भाई माइनस कम हो रहा है तो पावर बढ़ ही ना रहा है। <clears throat> डेका का पावर एक, हेक्टो का पावर दो और किलो का पावर माइनस तीन। मैं इतना ज़्यादा इसीलिए डिस्कशन करता हूँ ताकि आपको पूरे चीज़ में तोड़ मरोड़ करके समझा दूँ। अब याद रखिएगा कि इसको याद करने का जो तरीका है वो तो हमने आपको बता दिया कि मिली सेंटी डेसी डेका हेक्टो किलो। लेकिन आपको एक चीज़ याद यहाँ पर रखना यह है कि ये तो है आपका डेका जिसका मतलब होता है दस, और ये है आ, डेसी जिसका मतलब होता है आप यहाँ पर देखेंगे तो जीरो दशमलव एक। तो इसका वैल्यू है साथियों दस, इसका वैल्यू है जीरो दशमलव एक। तो इसके बीच में जो होगा, ठीक है, जो कुछ नाम से नहीं जाना जाएगा उसको हम जनरली एक बोलेंगे। इसके बीच में कौन सा वैल्यू होगा, एक। इसके बीच में कौन सा वैल्यू होगा, एक वैल्यू होगा। यह बात आप क्या करेंगे, याद रखेंगे, क्योंकि एक के बाद माइनस एक के जस्ट बाद जीरो, आप प्लस एक पे चले गए हैं, माइनस एक के बाद अगर जीरो लगाते हैं पावर में तो एक वैल्यू आता है, क्या आता है, एक। तो इसको आप ऐसे भी बोल सकते हैं, है ना, मिली सेंटी डेसी आप मीटर, देखो मिलीमीटर सेंटीमीटर डेसीमीटर, ठीक है, और सीधा मीटर। तो यहाँ पर जो वैल्यू होगा वो एक आएगा, वो कितना होगा, एक। जैसे आप कहते हैं सीधा मीटर, तो यहाँ से यहाँ जब जाएंगे तो हो जाएंगे एक डेसीमीटर, और एक डेसीमीटर का मतलब होता है दस का पावर माइनस एक। अब यहाँ से जैसे आप यहाँ आइएगा तो हो जाएगा आपका एक सेंटीमीटर, इसका मतलब हो जाता है ये दस का पावर माइनस दो। और यहाँ से जैसे यहाँ आइएगा तो पावर एक और जो है घट जाएगा, दस का पावर माइनस तीन हो जाएगा, दस का पावर क्या हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा। इस कम से कम इतना को याद रखने के लिए हम इधर एक छोटा सा चीज़ बता रहे हैं, और इसका जरूरी कहाँ पड़ेगा ना, वो भी अभी जस्ट हम आपको बताने वाले हैं क्वेश्चन के थ्रू, कि देखो क्वेश्चन में ऐसे ऐसे करोगे तो ऐसे आपको यहाँ पर जरूरी पड़ने वाला है। देखिए जो जितना महत्वपूर्ण वाला था वो तो क्या, वो क्या था, मिली सेंटी डेसी और डेका हेक्टो किलो। और हम आपको बताए थे कि डेसी और डेका के बीच में, चूंकि डेसी का मतलब होता है जीरो दशमलव एक और डेका का मतलब होता है दस का पावर एक यानी कि दस, डेका का मतलब दस का पावर एक यानी कि क्या होता है, दस होता है। तो इसके बीच में क्या होगा, एक होगा। इसके बीच में क्या होगा, एक। बेसिक यूनिट कितना रखेंगे आप, एक रखेंगे। बेसिक यूनिट कितना रखेंगे आप, एक रखेंगे, ठीक है। तो मिली का मतलब अभी जस्ट देखा है आपने दस का पावर माइनस तीन, डेसी का मतलब दस का पावर माइनस दो, सेंटी का मतलब सॉरी सेंटी का मतलब और डेसी का मतलब दस का पावर माइनस एक, और जो डेका है उसका दस का पावर एक, हेक्टो का दस का पावर दो और किलो का दस का पावर तीन। तो इसे याद कैसे रखेंगे, इसे याद कैसे रखेंगे, याद रखिएगा कि bigger unit to a smaller unit है ना, you multiply. जब बड़ा से आप छोटा जाएंगे तो गुना करेंगे, बड़ा से छोटा बनाने की कोशिश करेंगे तो गुना करेंगे, और smaller unit to a bigger unit you divide. जब छोटा से बड़ा जाएंगे तो भाग देंगे, छोटा से बड़ा जाएंगे तो क्या होगा, भाग देंगे। अब मान लीजिए आपको क्वेश्चन में पूछ दिया, क्या पूछा आपको, बस इतना पूछा कि बताओ कि एक किलो लीटर, एक किलो लीटर बराबर कितना लीटर होता है, एक किलो लीटर बराबर कितना लीटर होता है। तो आप खोजिए कि एक किलो लीटर बराबर कितना लीटर होगा, इसके लिए देखो एक किलो लीटर बराबर लीटर को कितना से गुना करेंगे तो किलो लीटर आएगा। तो आप खोजिए कि किलो कहाँ है, तो सर यहाँ है किलो, ठीक है। और आपको जाना कहाँ पर है, लीट, लीटर के पास। कहाँ जाना है, किलो से आपको सीधा लीटर पे जाना है। तो देखिए यहाँ से यहाँ आइएगा तो आप पहुँचेगा हेक्टो, फिर यहाँ से यहाँ आइएगा तो आप पहुँचिएगा डेका, और यहाँ से यहाँ आइएगा तो पहुँचिएगा डेसी। और डेसी और सेंटी के बीच में होता है एक वैल्यू, डेसी और सेंटी के बीच में क्या होता है, एक वैल्यू। तो इसको हम ना तो सेंटीलीटर बोलेंगे ना डेसीलीटर बोलेंगे, इसके बीच वाले वैल्यू को हम जिसको बेसिक यूनिट कहते हैं, जो क्या कहते हैं, बेसिक यूनिट। यहाँ पर बेसिक यूनिट सीधा कहलाएगा जो है लीटर, सीधा क्या कहलाएगा, लीटर। तो कितना लीटर होगा, तो देखिए जितना आप नीचे आएंगे उतना गुना करेंगे और जितना ऊपर जाएंगे उतना भाग करेंगे। तो देखिए हम नीचे आ रहे हैं ना, यहाँ पर देखिएगा कहाँ से कहाँ हम आना चाहते हैं, तो देखिए हम किलो से जाना चाहते हैं लीटर पे सीधा। तो देखिए किलो से हेक्टो आने के लिए आपको एक दस से क्या करना पड़ेगा, गुना। नीचे आएंगे प्यारे साथियों तो गुना करेंगे, ऊपर जाएंगे तो भाग देंगे, ऊपर जाएंगे तो क्या करेंगे, भाग देंगे। तो किलो से हेक्टो आप आए तो एक दस से गुना कर दीजिए, यहाँ पर एक दस से क्या कर देंगे, गुना कर देंगे। हेक्टो से जब डेका जाएंगे तो एक दस से यहाँ पर भी क्या करेंगे हम लोग, गुना करेंगे। और डेका से जब डेसी जाएंगे तो फिर यहाँ पर एक दस से क्या करेंगे, गुना करेंगे। तो यहाँ पर हम बेसिक यूनिट पे पहुँच चुके हैं, लीटर पे। बेसिक यूनिट क्या है, एक लीटर। तो दस गुने दस गुने दस आप बता सकते हैं, यानी कि एक हज़ार लीटर, एक हज़ार लीटर, ठीक है ना। एक किलो लीटर बराबर एक हज़ार लीटर, एक किलो लीटर बराबर कितना होगा, एक हज़ार लीटर होगा। यह बात आप याद रखें, क्योंकि किलो का मतलब क्या होता है, किलो का मतलब होता है एक हज़ार। किलो का मतलब क्या होता है, एक हज़ार होता है। बेसिक सी बात है, किलो का मतलब क्या होता है, एक हज़ार। ये बात आप याद रखें। अब इसी चीज़ को तो मैं याद रखने के लिए यहाँ पर आपको बताया हूँ कि जब कभी भी किलो से बेसिक यूनिट की तरफ आना हो तो गुना करेंगे। देखो गुना होता रहा है, गुना होता रहा है। जो बड़ा से ऊपर से नीचे आएंगे तो गुना करते आएंगे, और नीचे से जब ऊपर की ओर जाएंगे तो भाग करते जाएंगे। नीचे से जब ऊपर की ओर जाएंगे तो क्या करते जाएंगे, भाग करते जाएंगे। अब एक दो क्वेश्चन आप बेसिक बेसिक सा आप इस पर हमें बताइए। जैसे कि आपको अभी मैं बोल दिया कि बताइए एक मीटर बराबर कितना सेंटीमीटर होगा, एक मीटर बराबर कितना सेंटीमीटर, यानी कि मीटर से जा रहे हैं हम सेंटीमीटर की ओर। मीटर से कहाँ जा रहे हैं, सेंटीमीटर की ओर जा रहे हैं। तो आप बताइए सीधी सीधी बात कि सेंटी का मतलब क्या होता है? तो आप बोलेंगे कि सर सेंटी का जो मतलब है ना वो तो यहाँ दिया गया है, सी मतलब सेंटी, सेंटी का मतलब यहाँ दिया गया है। और सेंटी से हमें कहाँ जाना है? मीटर की ओर जाना है। सेंटी से हमें कहाँ जाना है? मीटर की ओर। तो मैं ऑलरेडी बता रखा हूँ कि 10 के पावर एक और 10 के पावर माइनस एक के बीच में होता है बेसिक यूनिट, जिसे एक मानते हैं। बेसिक यूनिट जिसे क्या मानते हैं? एक। यहाँ पर आप मीटर बोल सकते हैं, लीटर बोल सकते हैं, या ग्राम बोल सकते हैं, या आप कोई भी चीज़ इस तरह का बेसिक यूनिट बोल सकते हैं। एक मीटर, एक लीटर, एक ग्राम, ठीक है। तो आपको प्यारे साथियों सेंटी से किधर की ओर जाना है? सेंटी से आपको किधर की ओर जाना है? तो सर हमको सेंटी से मीटर की ओर जाना है, यानी कि नीचे से ऊपर जाना है। तो बताइए सेंटी से पहले आप जाएंगे डेसी, सेंटी से पहले कहाँ जाएंगे? डेसी। तो चूंकि आप नीचे से ऊपर जा रहे हैं, नीचे से ऊपर क्या कर रहे हैं आप जा रहे हैं, तो आप करेंगे गुना। आप यहाँ पर <clears throat> क्या करने वाले हैं? गुना करने वाले हैं। कब? जब चीज़ें यहाँ पर आप देखेंगे तो आप एक तरीका से और इसे बना सकते हैं। कौन तरीका सर? तो एक तरीका से और आप बना सकते हैं, और वह तरीका क्या है कि बताइए सेंटी का मतलब क्या होता है? तो सर सेंटी का मतलब होता है 10 का पावर माइनस दो। तो एक मीटर में आपसे मैंने पूछा एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होगा, तो भाई हम ऊपर से तो नीचे आ रहे हैं ना, उल्टा ही कर दिया हमने, <clears throat> ऊपर से ना हम नीचे आएंगे, यानी कि हम मीटर से मीटर से पहले बढ़ेंगे डेसीमीटर में, और डेसीमीटर से आएंगे तब होगा ये सेंटीमीटर। डेसीमीटर से बढ़ेंगे सेंटीमीटर, तो ऊपर से नीचे आ रहे हैं ना, यानी कि मीटर से हम सेंटीमीटर में चेंज होने के लिए जा रहे हैं। तो आप क्या करिएगा, एक मीटर बराबर लिख दीजिएगा। यहाँ देखिए मीटर से डेसीमीटर में आने के लिए आपने गुना करा दस से, और फिर डेसीमीटर से सेंटीमीटर में आने के लिए गुना करेंगे दस से, ऊपर से नीचे आ रहे थे सॉरी, तो दस गुने दस सेंटीमीटर हो जाएगा, यानी कि एक मीटर बराबर एक सौ सेंटीमीटर आप बोल सकते हैं। एक मीटर बराबर एक सौ सेंटीमीटर। जब कभी भी ऊपर से नीचे आएंगे तो गुना करेंगे, नीचे से ऊपर जाएंगे तो भाग देंगे। जैसे एक और हम आपको समझाते हैं, <clears throat> अगर मान लीजिए आपसे कोई पूछ लिया कि एक किलोमीटर, एक किलोमीटर बराबर कितना जो है ना डेकामीटर होगा, कितना डेकामीटर होगा, तो एक किलोमीटर बराबर कितना डेकामीटर आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए कि किलोमीटर कहाँ है, किलो कहाँ है। किलो से सीधा समझिए कि आपको डेका की तरफ जाना है, किलो से डेका की तरफ जाना है। तो सर किलो यहाँ है और डेका यहाँ है, तो सर ऊपर से हमें आना है नीचो, तो ऊपर से नीचो आना है तो हम क्या करेंगे, देखो बता रहे हैं, देखिए आप डायरेक्ट नहीं आएंगे, किलो से पहले आप आएंगे हेक्टो पर, और फिर हेक्टो से आएंगे डेका पर। हेक्टो से कहाँ आएंगे? डेका पर। तो एक किलोमीटर बराबर कितना डेकामीटर, इसके लिए आपको गुना करना पड़ेगा। सर यहाँ पर किलो से हेक्टो पर आने के लिए हमको गुना करना पड़ा दस से, और हेक्टो से डेका पर आने करने आने के लिए हमें गुना करना पड़ेगा दस से, यानी कि दस गुने दस डेकामीटर, दस गुने दस डेकामीटर हो जाएगा। एक किलोमीटर बराबर, एक किलोमीटर बराबर सीधा आप यह भी कह सकते हैं एक सौ डेकामीटर, एक सौ डेकामीटर कह सकते हैं। तो अब आपको कुछ कुछ चीज़ें समझ में आ रही होगी कि कैसे किलो से डेका, डेको डेका से हम लोग आगे इस तरह की चीज़ें करेंगे या बनाएंगे। अब हम जरा एक भाग देने वाला चीज़ देखते हैं। एक क्या देखते हैं? भाग देने वाला। आप लोग इसको कॉपी में लिखते चलिएगा ज़रूर। अब मान लीजिए मैंने बोल दिया आपको कि एक मिलीलीटर बराबर कितना लीटर होगा, एक मिलीलीटर बराबर कितना लीटर होगा, यह आपको मैंने पूछा। तो देखिए लीटर, मीटर या ग्राम कहाँ होगा? यहाँ पर होगा, तो यहाँ होगा लीटर। और आपको मिली से जाना है लीटर की ओर, मिली से कहाँ जाना है? लीटर की ओर, क्योंकि बेसिक यूनिट जो होगा डेका और डेसी के बीच में होगा। बेसिक यूनिट कहाँ होगा? डेका और डेसी के बीच में होगा। तो एक एम एल बराबर कितना लीटर होगा, इसके लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो देखिए कि मिली है कहाँ, तो सर मिली है नीचे, तो मिली से डायरेक्ट आप लीटर तो जाएंगे नहीं, मिली से डायरेक्ट तो लीटर जाएंगे नहीं, पहले मिली से आपको जाना होगा डेसी, और यहाँ पर सॉरी मिली से पहले जाएंगे आप सेंटी, और सेंटी से जाएंगे डेसी, होगा कि नहीं बताइए? सेंटी जाएंगे डेसी, और डेसी से तब जाएंगे आप लीटर पर। डेसी से कहाँ जाएंगे? लीटर पर। तो नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो आप दस से भाग देते चलिए, दस से क्या करते चलिए, भाग देते चलिए, भाग देते चलिए दस से, भाग देते चलिए दस से, यानी कि एक मिलीलीटर बराबर हो जाएगा एक बट्टा दस गुने एक बट्टा दस, एक को दस से भाग देते चलेंगे, सीधा आपको याद रखना है एक बट्टा दस लीटर, ठीक है। तो एक एम एल बराबर याद रखिएगा, इस सबको गुना कर लीजिएगा, तो एक बट्टा एक हज़ार हुआ, एक बट्टा एक हज़ार हुआ लीटर, या इसी को आप एक एम एल बराबर कह सकते हैं जीरो दशमलव जीरो जीरो वन लीटर, ठीक है ना। भाग देने पर तो यही आएगा, तो एक मिलीलीटर बराबर जीरो दशमलव जीरो जीरो वन लीटर हो जाएगा। तो नीचे से ऊपर जाना होगा तो आपको करना पड़ेगा गुना, नीचे से ऊपर जाना होगा तो क्या करना पड़ेगा, गुना करना पड़ेगा। जरा हम एक चीज़ और आपसे पूछते हैं कि बताओ भाई साहब, एक ग्राम, एक ग्राम बराबर कितना केजी होगा, यानी कि किलोग्राम होगा। एक ग्राम बराबर कितना किलोग्राम।
तो आप बोलेंगे कि सर जो ग्राम है, मीटर है, लीटर है, ये सब तो बेसिक यूनिट है। तो बेसिक यूनिट जो है वो डेका और डेसी के बीच में होगा, यानी कि यहाँ पर होगा ग्राम, यहाँ पर होगा ग्राम, एक ग्राम तो यहीं पर होगा। तो आप ग्राम से केजी की ओर जाने वाले हैं, ग्राम से कहाँ जाने वाले हैं, ग्राम से केजी। तो ग्राम से केजी ऊपर जाना है तो पहले ग्राम से आप जाएंगे डेका, ग्राम से कहाँ जाएंगे डेका, डेका से जाएंगे हेक्टो, और हेक्टो से फिर कहाँ जाएंगे, किलो जाएंगे। तो नीचे से ऊपर जा रहे हैं इस बार, नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो दस से भाग देना होगा, भागा दस, यहाँ भी करना पड़ेगा आपको भागा दस, और यहाँ भी करना पड़ेगा भागा दस। दस दस से क्या करने चलता आ, चलना पड़ेगा आपको, भाग देना पड़ेगा। चीज़ें समझ में आ रही है? तो आप एक ग्राम बराबर सीधा सीधा बोल सकते हैं एक बट्टा दस, क्योंकि एक को तीन बार भाग देना पड़ेगा दस से, एक बट्टा दस, एक बट्टा दस, ये इतना केजी हो जाएगा। यानी कि एक ग्राम बराबर देखिए एक ऊपर में हो जाएगा, नीचे में हो जाएगा एक हज़ार हो जाएगा कि नहीं, इसी को आप बोल सकते हैं जीरो दशमलव जीरो जीरो वन के जी। तो बताइए अब कुछ कुछ आपका दिमाग खुल रहा होगा कि आखिर इस चीज़ का क्या यूज है, कहाँ पर कैसे हम इसका यूज यानी कि उपयोग करेंगे। ओके, अब हम बढ़ते हैं आगे और आगे के कुछ चीज़ों को आप समझने सीखने की क्या करिएगा, कोशिश करिएगा। तो आप ध्यान लगाइए अगले कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों पर। यहाँ पर ये चीज़ आप याद रखिएगा, ये टेबल कम से कम इतना आपको ज़रूर याद रहना चाहिए। याद याद तो आप पूरा रखिए, नहीं तो इतना कम से कम ज़रूर आपको क्या करना है, याद रखना है। ठीक है, तो अब बढ़ जाते हैं हम आगे, और ये चीज़ आपको समझाने के लिए लिखा गया है कि जब ऊपर से नीचे आएंगे तो गुना करेंगे, लेकिन नीचे से ऊपर जाएंगे तो भाग देते जाएंगे। यह चीज़ छोटा सा आप याद रखने की कोशिश करिएगा। हम कुछ प्रश्न की बात करते हैं, तो प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जरा आप जवाब देना शुरू करेंगे। एक नंबर क्वेश्चन है भाई, एक माइक्रॉन, माइक्रॉन को ही याद रखिएगा कि माइक्रोमीटर कहा जाता है। एक माइक्रोमीटर का मिलीमीटर में क्या मान होगा? सीधा आपसे पूछा जा रहा है कि एक माइक्रोमीटर बराबर कितना मिलीमीटर, कितना मिलीमीटर, ठीक है ना। तो आप यहाँ पर देखिए माइक्रोमीटर से रिलेटेड बातें, ठीक है। हाँ, माइक्रो यहाँ पर दिख रहा है, माइक्रो को सॉरी म्यू से सूचित करेंगे। माइक्रो को किससे सूचित करेंगे? तो सर माइक्रो को हम सूचित करने वाले हैं म्यू से।
ठीक है, तो एक माइक्रोमीटर, ये माइक्रो को आप म्यू से सूचित करिए, तो एक माइक्रोमीटर बराबर कितना मिलीमीटर है, वही ना पूछ रहा है कि एक माइक्रोन कहिए या माइक्रोमीटर कहिए, दोनों बात बराबर है। तो एक माइक्रोमीटर बरा का मिलीमीटर में क्या मान होगा, यानी कि एक माइक्रोमीटर बराबर कितना मिलीमीटर। तो अभी आप ध्यान से देखिएगा कि माइक्रोमीटर और मिलीमीटर में क्या डिफरेंसेज है, क्या अंतर वगैरह है, वो चीज़ आप यहाँ पर समझिए। तो देखिए सर, यहाँ पर यहाँ है माइक्रो और यहाँ पर है मिली, क्योंकि माइक्रो से मिली जाने के लिए आप देख रहे हैं कि पावर में तीन का अंतर है। पावर में कितना का अंतर है? तीन का अंतर है, यानी कि तीन पावर घटाना पड़ेगा। तीन पावर क्या करना पड़ेगा प्यारे बच्चों? घटाना पड़ेगा। माइक्रो और मिली में तीन का अंतर है तो पावर तीन क्या करना पड़ेगा? घटाना पड़ेगा। चूंकि एक माइक्रो, एक माइक्रोमीटर बराबर आपका हो जाएगा दस का पावर माइनस छः मीटर। एक माइक्रोमीटर बराबर कितना होगा? दस का पावर छः मीटर। तो आपको एक माइक्रो माइक्रोमीटर कितना मिलीमीटर होगा यह पूछा जा रहा है। तो आप सीधा देखिए कि दस के पावर माइनस छः में आप क्या कर दीजिए, आप सर जी यहाँ देख लीजिए तो नीचे से ऊपर जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? नीचे से ऊपर जा रहे हैं। तो नीचे से ऊपर जाएंगे तो भाग देंगे, क्या करेंगे? भाग देंगे। और अंतर कितना का है? तीन का अंतर है, तो आप तीन बारी भाग देंगे। या फिर सीधा समझ लीजिए आप, सीधा समझ लीजिए आप यह कि जो माइक्रो है इसका वैल्यू होता है दस का पावर छः, और आपको मिली का दस का पावर कितना होता है? माइनस तीन, इतना मिलीमीटर ये बन जाएगा। ठीक है, तो दस के पावर तीन से दस के पावर छः को भाग देंगे तो भाग में पावर घट जाता है, तो ये बन जाएगा दस का पावर माइनस तीन मिलीमीटर। दस का पावर माइनस तीन मिलीमीटर को ही आप दस का पावर एक हज़ार भी दस बट्टा एक हज़ार भी बोल सकते हैं, ठीक है ना, एक हज़ार मिलीमीटर भी बोल सकते हैं। तो इस तरह से आप इस तरह के क्वेश्चन को आराम से सॉल्व करिएगा। इसके बाद क्या है कि एक पिकोग्राम का मान क्या होता है, तो देखिए इसको लिख लीजिएगा, हम इरेज कर देते हैं, यहाँ से हटा देते हैं। एक पिकोग्राम का जहाँ तक वैल्यू है तो आप क्या लिखिएगा, लिखिएगा कि सर आप सबसे पहले तो हमें दिखाइए कि एक पिकोग्राम का वैल्यू किसमें पूछा जा रहा है, है ना, एक पिकोग्राम का मान पूछा जा रहा है। तो एक पिको का मान देख लीजिए दस का पावर बारह होगा। यहाँ पर देखिए एक पिको, पिको दिख रहा है ना, ये ये पिको का वैल्यू है तो दस का पावर माइनस बारह। एक पिको का वैल्यू क्या होता है? दस का पावर माइनस बारह। तो यहाँ पर आप बोल दीजिएगा कि एक पिकोग्राम का वैल्यू होगा दस का पावर माइनस ग्राम, दस का पावर माइनस ग्राम। इसी के बाद हम बात करते हैं कि नैनो कण किसे कहते हैं। तो याद रखिएगा एक से एक सौ नैनोमीटर के बीच के आकार वाले कणों को हम नैनो कण कहते हैं, ये तो नॉर्मल बात है। दूसरा कि छह फुट, कितना फुट?
छः फुट लंबे व्यक्ति की ऊंचाई नैनोमीटर में क्या होगा? तो भाई साहब फुट का तो कोई चर्चा है नहीं, फुट को हम पहले बदलेंगे मीटर में, फुट को किसमें बदलेंगे? मीटर में। तो कितना फीट है? छः फुट है, फीट है। अब छः फीट का कितना मीटर होगा, ठीक है ना। तो याद रखिएगा आप कुछ यहाँ पर बातें, एक फीट बराबर होता है जीरो दशमलव तीस अड़तालीस मीटर, जीरो दशमलव तीस अड़तालीस मीटर। एक फुट बराबर कितना होता है? जीरो दशमलव तीस अड़तालीस मीटर। तो इसीलिए आपको निकालना छः फुट का था, आप इसे छः से गुना कर देंगे, आप इसे क्या कर देंगे, छः से गुना कर देंगे। तो छः से गुना करिएगा तो छत्रिक अठारह का आठ हो जाएगा, हासिल हो जाएगा एक छः चौक चौबीस और हाँ यहाँ पर बिल्कुल ठीक है, छः से अगर गुना करते हैं, सॉरी छत्रिक अठारह नहीं, छः अट्ठे अड़तालीस होगा ना, अड़तालीस का आठ हासिल चार होगा ना, और छः चौक चौबीस चार अट्ठाईस का हो जाएगा आठ, हासिल आपका फिर से हो जाएगा दो छः और ये जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको दो लिख देना होगा जो हासिल बचा हुआ था, और छत्रिक फिर से यहाँ पर अठारह आपको लिख देना है। लेकिन यहाँ पर एक आप देख सकते हैं कि चार अंक पहले दशमलव लगा हुआ है, तो चार अंक पहले यहाँ पर आप भी दशमलव लगा देंगे। यहाँ पर क्या कर दीजिएगा, दशमलव लगा दीजिएगा। इतना मीटर हो गया ये, लेकिन इसको लगभग में आप इतना भी बोल सकते हैं एक दशमलव आठ तीन मीटर, क्योंकि दो के बाद पाँच से बड़ा संख्या है तो उसको हटाएंगे तो दो एक बढ़ जाएगा तो तीन हो जाएगा, इतना मीटर आप लगभग बोलिएगा। तो अब आप सीधा समझिए कि इतना एक दशमलव आठ तीन मीटर बराबर एक दशमलव आठ तीन मीटर बराबर कितना नया जो है नैनोमीटर होगा। एक तीन आठ, एक दशमलव आठ तीन मीटर बराबर कितना नैनोमीटर होगा यह बताइए। तो सर यहाँ पर अब हम नैनोमीटर के बारे में जब बात करने के लिए जाएंगे तो हमें पता है, चूँकि हम जानते हैं कि एक मीटर बराबर, एक मीटर बराबर होता है आ, वही एक, एक नैनोमीटर, एक मीटर बराबर होता है दस का पावर माइनस नौ नैनोमीटर। एक मीटर बराबर दस का पावर, अरे देख लो भाई नहीं याद है आपको तो देख सकते हैं, क्या दिक्कत है, कितना होता है नैनो का मान देखिए दस का पावर माइनस नौ है कि नहीं, तो एक जो आपका मीटर है वो दस के पावर माइनस नौ नैनोमीटर के बराबर है। तो आप लिखिएगा, चूंकि हम जानते हैं कि एक मीटर बराबर दस के पावर माइनस नौ नैनोमीटर होता है, इसीलिए आपको एक दशमलव किसका, तो सर एक दशमलव।
बिल्कुल आठ तीन मीटर का निकालना है। तो एक का मान पता है तो किसी का भी मान निकालना है तो एक दशमलव आठ तीन से एक को गुना कर देंगे तो एक दशमलव आठ तीन से गुना करिएगा दस के पावर माइनस माइनस नौ को तो इतना मीटर हो जाएगा। इसको आप गुना कर लीजिए। सर गुना करने के लिए जब आप जाइएगा तो यहाँ पर बट्टे में दो गो आपको क्या दिख रहा है, दशमलव के बाद दो अंक दिखाई दे रहा है ना, तो दशमलव के बाद अगर आप दो अंक को सॉल्व करते हैं, दशमलव के बाद दो अंक को आप क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं, हटाते हैं, तो इसमें से दस दो पावर कम हो जाएगा। एक दशमलव, यहाँ पर दशमलव जब हटाइएगा, दशमलव हटाइएगा तो चूंकि दशमलव के बाद दो अंक है तो दो पावर कम हो जाएगा उसका, दो पावर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, यानी कि एक सौ तिरासी गुने दस का पावर यहाँ पर माइनस सात मीटर होना चाहिए। दस का पावर माइनस सात जो कि प्लस सात है, इसको माइनस लगाना चाहिए था, क्या लगाना चाहिए था, माइनस। तो ये आपका फाइनल क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यह आप याद रखने की प्यारे बच्चों क्या करें, कोशिश करें, या नैनोमीटर में पूछेगा तो नैनोमीटर में पूछेगा तो एक दशमलव आठ तीन मीटर तो हम निकाल ही दिए सबसे पहले ही। अब है कि बल का सीजीएस पद्धति में क्या मात्रक होता है, तो डाइन होता है। एक न्यूटन बराबर दस का पावर पाँच डाइन होता है। यह वैल्यू भी भी, भी आई है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद है कि एक नैनोमीटर का सेमी में क्या मान होगा, तो नैनोमीटर से आप जाना चाहते हैं सेमी, सेंटीमीटर, नैनोमीटर से कहाँ जाना चाहते हैं, सेमी यानी कि सेंटीमीटर जाना चाहते हैं। तो देख लीजिए खेला क्या होता है, आप कहाँ से कहाँ जाना चाहते हैं, तो नैनोमीटर से सेंटीमीटर। एक नैनोमीटर बराबर कितना सेंटीमीटर, तो आप सीधा बोलिए कि एक सेंटीमीटर बराबर क्या होता है, तो सर दस का पावर माइनस दो होता है, माइनस दो मीटर होता है। और एक नैनोमीटर बराबर, एक नैनोमीटर बराबर क्या होता है, तो आप बोलेंगे सर एक नैनोमीटर बराबर जो होता है, अगर हम एक नैनोमीटर के चीज़ों को लिखने की कोशिश करें तो चूंकि एक नैनोमीटर जो होता है वो दस का पावर माइनस नौ मीटर होता है। अभी जस्ट ऊपर में आप देखे हैं, इस चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एक नैनोमीटर बराबर को हम ऐसे लिख सकते हैं, दस का पावर माइनस नौ को हम लिख सकते हैं क्या चीज़, दस का पावर माइनस दो और गुने दस का पावर माइनस सात मीटर, और सात दो फिर से तो नौ हो ही जाएगा। ऐसा करने से फायदा यह है कि एक नैनोमीटर बराबर ये क्या भाई, ये सीएम है, ये क्या है, सेंटी है। तो <clears throat> सेंटी अगर हो गया यह दस का पावर माइनस दो, तो ये दस का पावर माइनस सात सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, तो एक नैनोमीटर बराबर दस का पावर माइनस सात सेंटीमीटर, दस का पावर माइनस सात सेंटीमीटर जो कि यहाँ पर दिया गया है। तो इस कैलकुलेशन के आधार पर आप निकाल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला साथियों हम बात करेंगे आगे के कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों पर, जिसको आप ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। पहला, पारसेक किसका मात्रक है? तो बताइएगा कि पारसेक जो है ना वो दूरी का मात्रक है, P A R S E C, ठीक है ना। तो पारसेक क्या है? दूरी का मात्रक है और यह खगोलीय दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है। एग्जाम में पूछेगा कि खगोलीय दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है, तो कई बार बच्चे प्रकाश वर्ष बता देते हैं, गलत, प्रकाश वर्ष नहीं है, पारसेक है। पारसेक सबसे बड़ी दूरी मापने का इकाई है। माइक्रॉन, ठीक है, नैनोमीटर, इसके बाद एंगस्ट्रॉम, फर्मीमीटर में सबसे लम, लंबाई की आ, में से लंबाई की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो लंबाई की सबसे छोटी इकाई अगर बात करें तो फर्मी मीटर का होता है दस का पावर माइनस पंद्रह, फर्मी मीटर होता है दस का पावर माइनस पंद्रह, जो कि इसमें सबसे छोटा है, तो दस का पावर माइनस पंद्रह यानी कि फर्मी मीटर सबसे क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। एक बैरल में कितना लीटर होता है? विदेशों से जब हम लोग तेल वगैरह खरीदते हैं तो लीटर में नहीं खरीदते हैं, बैरल में खरीदते हैं। तो एक बैरल बराबर एक सौ उनसठ लीटर होता है और कच्चे तेल मापन हेतु बैरल यूनिट का उपयोग किया जाता है। यानी जो कच्चा तेल हम लोग खरीदते हैं ना दूसरे देशों से, वो बैरल में ही क्या किया जाता है, मापा जाता है। मेगावाट किसका मात्रक है? तो बिजली उत्पादन की दर को, दर की जो है मात्रक है। आपने सुना होगा कि एक हज़ार मेगावाट, दो हज़ार मेगावाट बिजली का उत्पादन हो रहा है, तो ये मेगावाट किसका मात्रक हो गया? बिजली के उत्पादन की दर का मात्रक हो गया। इसके बाद है कि टैकियान का क्या अर्थ होता है? तो याद रखिएगा कि टैकियान जो है एक परिकल्पनात्मक कण जो प्रकाश की गति से तीव्र गति से चलते हैं, जो प्रकाश के भी चाल से ज़्यादा स्पीड से चल सकता है, उसे हम टेकियान कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? टेकियान कहते हैं। अगला है कि एक कार्बन क्रेडिट, एक कार्बन क्रेडिट का समतुल्य मान क्या है? तो एक कार्बन क्रेडिट का समतुल्य मान होता है एक हजार के जी कार्बन डाइऑक्साइड के बराबर। किसके बराबर? एक हजार के जी कार्बन डाइऑक्साइड के बराबर होता है। इसके बाद है कि डॉबसन, डॉबसन, डॉबसन किसका मात्रक है? ये काफी महत्वपूर्ण है, तो याद रखिएगा कि डॉबसन जो है ओजोन परत की मोटाई मापने का मात्रक है। डॉबसन ओजोन लेयर का जो मोटाई है उसका मात्रक होता है। एक डॉबसन बराबर होता है एक बट्टा एक सौ मिलीमीटर। ठीक है, एक किलोग्राम प्रति है ना आ, सेंटीमीटर स्क्वायर।
प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। एक केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर दाब का समतुल्य मान क्या होगा? तो एक बार के बराबर होगा। किसके? एक बार के बराबर होगा, यह बात आप याद रखें। अब कुछ राशि और उसके मात्रक देखते हैं जो कि महत्वपूर्ण है। पहला, जहा जहाज़ के चाल की माप नॉट में की जाती है, ठीक है ना, नॉट में। इसके बाद नौ संचालन में चली नॉट मील, जब नौ संचालन में जो चाल का अगर हम मापते हैं तो वो नॉटिकल मील में मापते हैं, ठीक है। इसके बाद है कि गई दूरी की माप, एक मिनट, वही है कि नौ संचालन में चली गई दूरी की जो माप है वो है नॉटिकल मील में। दूसरा है प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की माप एंगस्ट्रम में करते हैं और एक एंगस्ट्रम का वैल्यू हमने आपको बताया है दस का पावर माइनस दस। दूरी का माप आप प्रकाश वर्ष में करते हैं, जो खगोलीय दूरी होता है उसका। दाब का जो वायुमंडलीय दाब है उसका बार में किया जाता है, बार, उसका मात्रा क्या है, बार। भूकंप की तीव्रता को रिक्टर में मापते हैं, रिक्टर स्केल से। और द्रव प्रवाह की दर को, द्रव प्रवाह की दर को क्यूसेक में मापते हैं। आपने सुना होगा चाइना ने इतना क्यूसेक पानी छोड़ दिया, चाइना ने या फिर नेपाल ने इतना क्यूसेक पानी छोड़ दिया, तो द्रव के प्रवाह को हम क्यूसेक में मापते हैं। अगला है कि कंप्यूटर में बाइट, कंप्यूटर का जो आ, उसके अंदर जो आ, स्पेस की चीज़ें होती है उसको हम बाइट में मापते हैं। तरंग दैर्ध्य का ऐसा मात्रक एंगस्ट्रम होता है, ऊर्जा का जूल होता है, ध्वनि की तीव्रता का डेसिबल होता है, आवृत्ति का हर्ट्ज होता है जिसे हम एच जेड से सूचित भी करते हैं, ऊष्मा का कैलोरी होता है, ऊष्मा का कैलोरी। इसके बाद नौ संचालन का याद रखेंगे नॉटिकल मील, समुद्री जहाज की गति को याद रखेंगे नॉट में, और शक्ति को वाट में, शक्ति का मात्रा क्या होगा, वाट होगा, ठीक है। अगला है कि सही सुमेल, तो हम ताप का याद रखेंगे सेल्सियस, इसका ऐसा मात्रक है। विद्युत का किलो वाट घंटा, रक्त का होता है आर एच गुणक, ठीक है ना, आर एच गुणक होता है। आर्द्रता का होता है हाइग्रोमीटर, आर्द्रता का मतलब होता है कि कितना वायुमंडल में मतलब ठंडी है या आ, नहीं, ठीक है ना। इसके बाद है कि calorie, kilo calorie, joule, kilo joule व वाट में से कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है, तो वाट, वाट जो है वो ऊष्मा की इकाई इकाई नहीं है, बाकी सभी ऊष्मा का क्या है, इकाई है। वाट शक्ति का मात्रक होता है, किसका मात्रक, शक्ति का। आगे याद रखेंगे कि सेंटीग्रेड, कैलोरी, अर्ग, जूल में से कौन एक ऊष्मा की इकाई नहीं है? तो ऊष्मा की इकाई सेंटीग्रेड नहीं है, ये तो ताप मापने की इकाई होती है, ठीक है, ताप मापने की इकाई होती है। इसके बाद है कि पारिस्थितिक दबाव का मात्रक होता है तो बार होता है, एक बार, ठीक है। पारिस्थितिक दबाव का मात्रक बार होता है, एक बार में 10 का पावर पाँच न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। सेल्सियस पैमाने में किसका मान है ना मापन किया जाता है? तो सेल्सियस में हम तापमान को मापते हैं, वैसे तो तापमान को बहुत सारे पैमाने से मापते हैं, आगे हम बात करते हैं उसके बारे में। अगला है कि हवाई जहाज तथा पोतों की गति नॉट में प्रदर्शित की जाती है, एक हज़ार नॉट की गति का मान क्या होगा? तो एक सौ पंद्रह मील प्रति घंटा के बराबर होगा। एक हज़ार नॉट का मतलब है एक सौ पंद्रह मील प्रति घंटा होगा। इतना चीज देखने के बाद अब हम एक आपको अद्भुत चीज दिखाने वाले हैं, जो समझिए जहां से कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। हम आपको बताए हैं कि तापमान मापने का जो मात्रक है वो चार है मुख्य रूप से। पहला तो है सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन, रियूमर में से किस पैमाने में, ठीक है, ऋणात्मक मान नहीं होता है, किस पैमाने में ऋणात्मक मान नहीं होगा? तो याद रखिएगा कि केल्विन जो है ना वो कभी माइनस वैल्यू नहीं देखेंगे आपकी, माइनस तीस केल्विन या माइनस पचास केल्विन, तो माइनस में केल्विन का मान नहीं होता है। यह बात आप याद रखेंगे। कुछ महत्वपूर्ण चारों के बारे में हम बात दे दिए हैं। याद रखिएगा कि सेल्सियस पैमाना में हिमांक बिंदु होता है जीरो डिग्री और भाप का होता है एक सौ डिग्री सेल्सियस, ठीक है। लेकिन वहीं पर जो फ़ारेनहाइट है वहाँ पर आप याद रखने की कोशिश करिएगा कि बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट होगा और दो सौ बारह फ़ारेनहाइट होगा हिमांक, ठीक है। इसके बाद रियूमर होगा जीरो डिग्री रियूमर और अस्सी डिग्री रियूमर। ये अस्सी डिग्री रियूमर जो है ना हिमांक कहलाता, भाप में बदल देगा, ठीक है। केल्विन दो सौ तिहत्तर और तीन सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर और तीन सौ तिहत्तर ये वैल्यू है आपके हिमांक बिंदु का और भाप के बिंदु का। दूसरी बात आप प्यारे बच्चों हम आपको बताने जा रहे हैं कि यह एक वह फार्मूला है जिस फार्मूला के मदद से आप सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदल सकते हैं, फ़ारेनहाइट को रूमर में बदल सकते हैं, रूमर को केल्विन में बदल सकते हैं। ये काम आप कर सकते हैं, ये काम आप कर सकते हैं। सबसे पहले आप देखिए ये फार्मूला सी बट्टे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बट्टे नौ बराबर आर बट्टे चार बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बट्टे पाँच। मैं आपको पूछ रहा हूँ कि भाई बताओ, मैं आपको पूछ रहा हूँ कि भाई आप बताइए।
कि 80 डिग्री र्यूमर बराबर कितना डिग्री सेल्सियस होगा। यानी कि र्यूमर वैल्यू को हम आपको डिग्री सेल्सियस में बदलने के लिए बोल दिए कि भाई र्यूमर के वैल्यू को डिग्री सेल्सियस में बदलो। तो आप बताइए कि फार्मूला में आप जानते हैं कि सी बट्टे पाँच, सी बट्टे पाँच जो है वो बराबर होता है आर बट्टे चार के। तो हम यहाँ पर लिख देंगे आर बट्टे चार। अब जिसका वैल्यू पता है उसका वैल्यू रख देंगे। तो सर हमें र्यूमर का वैल्यू पता है 80 डिग्री, तो यहाँ पर सी हो जाएगा, यहाँ पर पाँच लिख देंगे, र्यूमर का वैल्यू हम लिख देंगे 80, नीचे में तो चार है ही। अब सॉल्व करिए तो चार से 80 को भाग देंगे तो 20 चौके 80, यहाँ पर एक हो जाएगा। सी को एक से गुना करेंगे सी होगा कोना कोनी, पाँच को 20 से गुना करेंगे तो ये 100 हो जाएगा, 100 डिग्री हो जाएगा आंसर। तो 80 डिग्री र्यूमर का मतलब 100 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। आप यहाँ पर इस टेबल से भी वेरीफाई कर सकते हैं कि सर 80 डिग्री र्यूमर का मान जो है वो 100 डिग्री सेल्सियस के बराबर है, है कि नहीं। तो ऐसे ही आप र्यूमर से केल्विन, केल्विन से फ़ारेनहाइट से आप एक अलग अलग तरीका का चीज़ें सॉल्व कर सकते हैं। अब हम आपको पूछ रहे हैं, <clears throat> जरा आप हमें बताइएगा, हमने आपसे पूछा कि भाई साहब बताओ कि 50 डिग्री सेल्सियस बराबर कितना डिग्री फ़ारेनहाइट होगा। हमने आपसे क्या पूछ दिया, 50 डिग्री सेल्सियस बराबर कितना डिग्री फ़ारेनहाइट होगा। तो देखिए सीधी बात है, आप सेल्सियस और फ़ारेनहाइट वाला फार्मूला उठा लीजिए, यही ना सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में जो है अंतर बताने का काम करता है। तो पा सी बट्टे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बट्टे नौ, तो हम फार्मूला यूज करेंगे सी बट्टे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बट्टे नौ का, और इसमें जिसका वैल्यू पता है उसका वैल्यू डाल दीजिए, आपको वैल्यू निकल जाएगा। तो सर सी का वैल्यू है पचास, पचास बट्टे पाँच, एफ माइनस बत्तीस बट्टे हो जाएगा नौ। सर पाँच एक का पाँच और पाँच दहे पचास, यहाँ से तो हुआ यह एफ माइनस बत्तीस को एक से गुना करेंगे तो एफ माइनस बत्तीस बराबर नब्बे हो जाएगा, नौ दहे नब्बे कोना कोनी गुना करने पर, तो एफ बराबर नब्बे डिग्री और माइनस बत्तीस प्लस बत्तीस हो जाएगा। तो एफ बराबर प्यारे बच्चों बताइए कि हाँ यहाँ पर आपका हो जाएगा नौ तीन बारह, एक सौ बाईस डिग्री आंसर हो जाएगा। तो अगर फॉर सेल्सियस में पचास डिग्री है तो फ़ारेनहाइट का मान एक सौ बाईस होगा, फ़ारेनहाइट का मान कितना होगा, एक सौ बाईस होगा। इसी तरह से आप ये भी पता कर सकते हैं। आ, ये जो फार्मूला है, ये जो फार्मूला है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके बाकी के सभी तापमान को चेंज करने के लिए, बदलने के लिए, ठीक है।
तो इस तरह से हम आशा करते हैं कि आपको चीज़ें समझ में आया होगा। अगर आप लोग अभी तक सेशन को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिएगा। जितने बच्चे L G R study app download नहीं किए हैं तो ज़रूर L G R study app आप लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा। प्ले स्टोर पर लिखिएगा L G R study app, तो ये दो ऐप आएगा, दोनों डाउनलोड कर लीजिएगा, एक ऐसा है और एक ऐसा है। दोनों ऐप आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। Thank you so much. मिलेंगे हम लोग फिर अगले क्लास में। Good bye, take care.